इन्नेक्स्ट वीडियो किसपına अपलोड़ करी जाए तो भाई लोग यह प्राप्लम तो तुमने भी नाकभी जरूर फियस की होगी और इसके चक्तर में तुमने वीडियो भी नेपलोड की होगी और डी-मॉटिवेट होचुके होगी तो आज मैं इसी problem का solution लेका है हूँ, कहां से तुम अपने channel related video ideas को निकाल सकते हो, और उन पे videos को create कर सकते हो, और ये भी नहीं है कि बखवास ideas होंगे, trending ideas होंगे, जिसके थूरू तुमारी videos rank होंगी, और तुमारे channel की growने की chances भी increase हो जाएंगे, तो video में आगे बने से पेले video क सब्सक्राइब कर देना यार, बाकी बढ़ते हम वीडियो की तरफ, अब यहाँ पे हमारे पास total 2 methods निकल काते हैं, जिसके थूरू हम video ideas को निकाल सकते हैं, सबसे पहला normal ideas, इसमें हमें बता चलेगा कि हमारी नीच पे total videos कितनी बन सकते हैं, total content कितने बन सकते हैं, और दूसर इसमें हमें बता चलेगा कि हमारी नीच पे अभी trend क्या कर रहा है, तो ऐसे से करके हम दोनों method को use करेंगे, जिसके थूरू हम video ideas को निकालेंगे, तो सबसे पहले जलते हैं, पहले method की तरफ, तो सबसे पहले तुम्हें एक website पे चले जाना, जिसका नाम है answer the public, link देदू का description में वहाँ पे जाके click करो, open कर लो, तो website को open करने के बाद तुम्हें कुछ इस type का interface होगा, तो यहाँ पे तुम्हें simply search for option मिल जाएगा, उस पे तुम्हें क्लिक करो, और उसके बाद तुम अपनी channel की नीच को इदर add on कर दो, मालनो तुम्हारा channel gaming related है, तो यहाँ पे gaming type कर ल अब यहाँ पे तुम्हें how to पे मिल जाएंगे, when to पे मिल जाएंगे, काफी सारे different ideas मिल जाएंगे, जिस पे से तुम कोई भी choose कर सकते हो, और उन पे videos को बना सकते हो, अब guys, इस website के तुम्हें पता लगता है कि audience अब से मांग क्या रही है, अब जैसे कि हमने gaming search किया, तो gaming पे हमें काफी सारे ideas मिल चुके हैं, जो कि audience देखना चाहती है, तो इन में से तुम किसी भी idea पे video बनाओ, और अपने channel को फिर से शुरू करो, अब यह तो आप पहला method, जिसके थुरू हम video ideas को निकाल सकते हैं, जैसे कि मैंने gaming के बारे में बताया, अगर तुमारा किसी भी niche channel है, तो तुमने उधर type करना है, उसके बाद तुमें ideas मिल जाएंगे, अब बढ़ते हैं, दूसरे method के जिसमें हम trends के बारे में बात करेंगे, कि तुमारी niche पे अभी trending क्या चल रहा है, तो उसके लिए मैं एक website पर जाना है, जिसका नाम है Google Trends, तो Google Trends को open कर लो, सारे links तु options मिल जाएंगे, तो इन चार में से सबसे एंड वा जो option हो करना web search, उस पे click करके तुम वहाँ पे YouTube search पर click करो, क्यों कि हम YouTube का data निकालने वाले हैं, अब search करने के बाद तुमें scroll down करके नीचे आ जाने, और यहाँ पे तुमें काफी सारी ideas मिल जाएंगे, जो की mobile gaming से relate करते हो तो इन में से तुम किसी भी idea को choose कर सकते हो, और इस idea का benefit है कि यह ideas trending चल रहे है, तो तुमारी video rank भी हो सकती है, तो इन में से तुम किसी भी idea को choose कर और उस पे video बनाओ और अपने channel को grow करो, अब यहाँ पे मार पास एक और method निकल के आता है, जहां से हम video ideas को निकाल सकते हैं, जो कि है vidIQ, अब vidIQ को एक platform है, जिसके तुरू हम अपने channel की analytics को काफी deeply देख सकते हैं, और अपने channel को इसके तुरू काफी हद तक grow कर सकते हैं, अब vidIQ कैसे account create करना है, कैसे link करना है, बहुत तुम किसी और video से जाके देख लो, YouTube पे काफी सारी videos मिल जाएंगी, वहाँ से जाके YouTube को link करो, अपने vidIQ account के साथ, तो link करने के बाद website पे हो जाओ, और यहाँ पे तुम्हें दो options ऐसे पताऊंगा, जिसके तुरू तुम काफी easily video ideas को निकाल सकते हो, अब सबसे पहले तो vidIQ तुम्हें खुदी daily के तीन ideas देगा, जिस पे तुम videos को बना सकते हो, और ऐस इसी बी idea को choose करके उस पे video बना सकते हो, और चाहो तो इन ideas को save भी कर सकते हो, अब यह तो पहला method बढ़ते हैं, दूसरे method की तरफ, जिसमें हम manually ideas को निकालेंगे, तो उसके लिए करना है, सबसे topic keywords और option मिलेगा, उस पे तुम click करो, और यहाँ पे तुम्हें सर्च वाला option मि create कर सकते हो, और यह सारी काफी अच्छे कासी ideas होंगे, जो की maximum लोग search कर रहे हैं, और rank भी कर सकती है, ऐसे तुम्हारी video, तो ऐसे करके तुम्हें काफी easily video ideas को निकाला है, अपने channel के लेड़े, मैंने तुम्हें काफी सारे different ways बता दी है, इन मेंसे तुम कोई भी choose कर सकते हो जिस पे तुम्हें जादा अच्छा लग रहा है, पाकि मैंने तुम्हें बिल्कुल easy way में समझाने की कोशिश की है, अगर तुम्हें फिर भी कुछ problem आ रही है, comment section में पूछ सकते हो, instagram पे आके पूछ सकते हो, जरूर reply करूँगा, तो मैं मिलता हूं से किसी easy videos चाथ, तब के लिए, बाई बाई टाडा, take care